जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel AVTAR STUDY में। मैं आशुतोष आज आपको एक नया चैप्टर पढ़ाऊंगा। बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। आज का चैप्टर आयतन पर आधारित है और आज से मैं आयतन शुरू कर रहा हूँ। आज आयतन का पहला दिन है। आज मैं घनाभ पढ़ाऊंगा, इसके बाद घन है, बेलन है, शंकु है इत्यादि चित्र जो थ्री डी होते हैं उनके आयतन कैसे निकाले जाएंगे या उनमें भुजाएं और तमाम सारे प्रश्न बनते हैं उस पर। वनडे एग्जाम के नज़रिए से इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि इसको नहीं पढ़ा तो समझ लीजिए कुछ नहीं पढ़ा। तो चलिए बिना देरी करते हुए बढ़ते हैं अपने प्रश्नों की ओर और सीखते हैं आज का टॉपिक घनाभ। तो प्रश्न है, पहला प्रश्न है आपके सामने, एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः 12 मीटर, 10 मीटर और 8 मीटर है। कमरे का आयतन और चारों दीवारों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बहुत ही लाजवाब टॉपिक है और चलिए सीख लेते हैं इसे भी। अब कमरे का आयतन, आयतन अगर घनाभ है, जी हाँ ध्यान दीजिए, अगर घनाभ है, अगर घनाभ है तो इसका आयतन कैसे निकलेगा। इसमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई अलग अलग होती है। घन होता तीनों भुजाएं बराबर होती तो एक क्यूब कर दिया जाता, पर इसमें क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई तीनों अलग हैं, इसको गुणा कर लीजिए आ जाएगा। तो बारह गुणे दस गुणे आठ कितना आएगा, बारह अट्ठे छियानवे कितना आएगा, नौ सौ साठ सेंटीमीटर में है, मीटर में है, जी हाँ, तो मीटर क्यूब हो जाएगा। अब देखिए क्षेत्रफल, कमरे का क्षेत्रफल, आयतन तो निकाल लिया आपने, चारों दीवारों का क्षेत्रफल, सिर्फ चार दीवारों का क्षेत्रफल निकालना है। तो चलिए निकाल लेते हैं कमरे के चारों दीवारों का, कितने का, चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, दो करिए लंबाई धन चौड़ाई, लंबाई धन चौड़ाई, और उसके बाद उसमें ऊंचाई से गुणा कर दीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। तो दो लंबाई कितनी है, बारह है, चौड़ाई कितनी है सर, दस है, और ऊंचाई कितनी है, आठ है। तो बारह दस बाईस, दो गुणे बाईस गुणे आठ। अब इन तीनों को गुणा कर दीजिए, जी हाँ, इन तीनों को गुणा कर दीजिए तो आपका आएगा तीन सौ बावन सेंटीमीटर, तीन सौ बावन सेंटीमीटर। अब ये क्षेत्रफल है तो स्क्वायर लगेगा और घन होता है तो यहाँ पर क्यूब लगाते हैं। देखिए विकल्प आपका कोई मिला, जी हाँ, नौ सौ साठ ये वाला विकल्प मिला, और इसमें आपका दूसरा नंबर तीन सौ बावन मीटर स्क्वायर, आपका ये मीटर होगा, सेंटीमीटर नहीं होगा, मीटर स्क्वायर होगा। तो पहले नंबर के सवाल में विकल्प ए आया है आपका उत्तर। और इसी तरह आप आज हमारे साथ जुड़े रहिए, वीडियो के अंत तक बने रहिए। आज का टॉपिक आयतन, घनाभ का आयतन, ये आज का टॉपिक आपका छूटेगा नहीं और ना ही कोई सवाल आपकी बिना एग्ज़ाम में एग्ज़ाम में आप प्रैक्टिस करके जाइएगा, कोई भी आप सवाल छूटेगी नहीं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब आपके सामने स्क्रीन पर है आज का दूसरा प्रश्न। प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि सारी चीज़ें आपकी कवर हो जाएं। तो बीच में छोड़ के जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें स्किप हो जाएंगी। तो चलिए सीखते हैं दूसरी सवाल। 9 मीटर लंबी, 6 मीटर ऊंची और 20 सेंटीमीटर मोटी एक दीवार 30 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर विमाओं की ईंट का प्रयोग करके बनाई जाती है। कितने ईंटें अपेक्षित होंगी? यानी कि ये जो आपका लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दिया है, इस हिसाब से एक ईंट का दिया है ये वाला 30, 15 और 10, ये एक ईंट का है। यानी लगभग इस घर में या दीवार जो भी हो इसको बनाने में कितने ईंटें का प्रयोग हुआ है लगभग बताना है आपको। तो चलिए निकाल लेते हैं। तो अपे-, अपेक्षित ईंटें, ईंटें की संख्या कितनी आएगी? तो चलिए कैसे निकलेगा दीवार का आयतन। सबसे पहले क्या लिख लीजिए, दीवार का आयतन। अब दीवार का आयतन लिखने के बाद आप उसमें से एक ईंट का, किसके, एक ईंट के आयतन से भाग दे देंगे, भाग देंगे तो आ जाएगा। एक ईंट के आयतन से भाग दे दीजिएगा तो आ जाएगा। अब चलिए दीवार, अब दीवार आप उसके बाद हम दीवार में यहाँ पर दी बड़ी दी रहेगी, थोड़ा सा लिखने में मिस हुआ है। तो चलिए लिख लेते हैं, सवाल को समझ लेते हैं। दीवारों के आयतन में एक ईंट के आयतन से भाग देने पर लगभग उस दीवार में कितनी ईंटों का प्रयोग किया गया है ये आप निकाल सकते हैं। तो चलिए 9 मीटर गुणे 6 मीटर और गुणे 20 सेंटीमीटर, नीचे दिया गया है 30 सेंटीमीटर गुणे 15 सेंटीमीटर गुणे 10 सेंटीमीटर। आप कुछ समझ गए होंगे कि ये दोनों पॉइंट मीटर में है, तो यानी इसको मीटर बनाइए, इसको भी मीटर के बजाय सेंटीमीटर में लिख लिए। 9 मीटर में 900 सेंटीमीटर यानी 100, इसमें भी 100, तो यानी 100 से गुणा कितनी बार हो जाएगा सर? दो बार गुणा हो जाएगा। कितनी बार हो जाएगा? दो बार हो जाएगा। तो चलिए एक जीरो से एक जीरो, ये दो जीरो नीचे है कट गया और एक सौ कट गया। कटा कि नहीं सर? कटा, जी हाँ बिल्कुल कट गया। अब देखिए फिर से काट दीजिए, अब देखिए काटिए, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौका बीस हो गया। देखिए इसको भी काट दिए, तीन त्रिक्का नौ, नीचे देखिए नौ हुआ तो नौ कटा किससे, नौ से कट गया। देखिए छः चौको चौबीस, चौबीस और यहाँ पर दो जीरो बचा था, यानी चौबीस सौ ईंटों का लगभग प्रयोग हुआ है इस दीवार में। तो यहाँ पर बी नंबर आपका विकल्प बिल्कुल सही है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब आपके सामने स्क्रीन पर है आज का तीसरा प्रश्न। प्रश्न बहुत ही लाजवाब प्रश्न है, इसे भी सीख लेते हैं, समझ लेते हैं कैसे ये सवाल सॉल्व होगा। इस तरह के वनडे एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। वैसे ही ऐसे लगभग जो आपके मिलते जुलते प्रश्न होते हैं या एग्ज़ाम में आए हुए हुए प्रश्न हम आपके लिए लेकर आते हैं ताकि आपका उसी क्रम में टॉपिक अच्छे से तैयार होता रहे। तो प्रश्न है आठ सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर विस्तार वाले एक बक्से में अधिकतम कितने सेंटी लंबाई की पेंसिल रखी जा सकती है? जी हाँ, एक ज्योमेट्री बॉक्स का जैसा कुछ ये माप आएगा। अब देखिए बचपन में ज्योमेट्री बॉक्स ऐसे होती थी, अब नटराज की पेंसिल लेते थे तो ऐसे रखते थे तो ये लंबी हो जाया करती थी, थोड़ा सा बड़ी हो जाती थी। हमारे ज्योमेट्री बॉक्स में पेंसिल नहीं आती थी तो आप याद करिए कैसे रख देते थे, थोड़ा सा ऐसे तिरछे में रख देते थे। ये ये थोड़ा सा हमारा चित्र फिर समझ लीजिए, आप ऐसे पेंसिल को रखते थे, ये ऐसे रख देते थे तिरछे में। तो ये क्या है, विकर्ण के रूप में रखते थे, क्योंकि विकर्ण किसी बॉक्स में विकर्ण जो होता है, जो विकर्ण होता है वो अधिकतम अंदर के प्लेस को बताता है कि नहीं बताता। तो यानी कि ये जो डिब्बा दिया गया है इसके विकर्ण को निकाल लीजिए, पता चल जाएगा कि अधिकतम लंबाई की पेंसिल रखी जा सकती है और कितनी लंबाई की। तो चलिए निकाल लेते हैं। तो यानी कि जो यहाँ पर घनाभ दिया गया है उसका विकर्ण निकालेंगे। तो विकर्ण कैसे निकालते हैं चलिए देख लेते हैं इसका भी फार्मूला। आप देखिए इसमें क्या होता है, आयतन है तो लंबाई प्लस चौड़ाई इसका स्क्वायर करते जाइए और ऊंचाई, तीनों का स्क्वायर कर दीजिए, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई में, और इसके अंडर रूट लिख लीजिए। चलिए सॉल्व कर लीजिए। आठ अठैया चौंसठ, छः की वैल्यू रखेंगे चौड़ाई में तो छत्तीस हो जाएगा, ऊंचाई में दो रखेंगे तो दो दूनी चार हो जाए, छत्तीस चौंसठ सौ और ये एक सौ चार, एक सौ चार, एक सौ चार का वर्गमूल, वर्गमूल निकालेंगे तो दो रूट, दो रूट आपका चौबीस आएगा। कितना आएगा सर, दो रूट चौबीस नहीं छब्बीस आएगा। कैसे, दो दूनी चार और चार का गुणा छब्बीस में कर देंगे। अच्छा देखिए दो आपका जब वर्गमूल निकालेंगे तो दो आपका बाहर हो जाएगा क्योंकि इसका जोड़ा बन जाएगा, पर 26 का नहीं बनेगा, 13 और 2 का, तो इसलिए यहाँ पर टू रूट छब्बीस आपका विकल्प होगा। विकल्प कोई मिला? जी हाँ, विकल्प आपका सी नंबर बिल्कुल सही है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब आपके सामने स्क्रीन पर है आज का चौथा प्रश्न, इसे भी समझ लेते हैं। प्रश्न है 200 मीटर लंबे और 150 मीटर चौड़े एक टैंक में 0.3 मीटर 0.2 मीटर आकार वाली एक नली से 20 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से पानी छोड़ा जाता है। तदनुसार उस टैंक में पानी का तल 8 मीटर ऊंचा होने में कितना सॉरी 8 मीटर ऊंचा होने में कितने घंटे समय लगेगा? जी हाँ, 8 मीटर पानी भरना है तो चलिए, यानी टैंक का आयतन हमारा कितना बन जाएगा? टैंक का आयतन 8 मीटर ऊंचे तल में जब पानी का आयतन कितना बनेगा? उस टैंक में अगर 8 मीटर पानी भरा जाएगा और 200 मीटर लंबा 150 मीटर चौड़ा, तो यानी उसका आयतन कितना बनेगा? तो 8 मीटर ऊंचे तल पानी का जो आयतन बनेगा वो आप आयतन निकाल लीजिए।
आयतन किसमें 8 मीटर ऊंचाई को भरना है, 8 मीटर ऊंचाई में भरना है ना, तो इस चीज़ का आयतन आप निकाल रहे हैं। आयतन बराबर क्या होगा, 200 गुणे 150 और गुणे 8। जी हाँ, 8 मीटर ले जाना है तो कितना आएगा सर, कितना आएगा, कितना आएगा सर, गुणा कर लीजिए, गुणा कर लीजिए। और नहीं तो एक चीज़ और है, आपको तो निकालना है कि कितना समय लगेगा, तो समय निकालना है तो इसे अभी गुणा मत कीजिए। अब देखिए उसके बाद जो चौड़े एक टैंक में जीरो दशमलव तीन मीटर दो, जीरो दशमलव दो मीटर आकार वाली नली लगी है, 20 किलोमीटर प्रति घंटा, 20 किलोमीटर प्रति घंटा दे रही है, वो, वो पानी क्या करता है उसमें छोड़ता है। तो अब देखिए प्रति घंटा छोड़ें, अगर प्रति घंटा छोड़ें, प्रति घंटा अगर छोड़ें, प्रति घंटा छोड़े गए पानी का आयतन, मान लो 20 किलोमीटर प्रति घंटा उसकी स्पीड दे रहा है, लेकिन प्रति घंटा अगर छोड़े गए पानी की अगर स्पीड निकालेंगे तब कितना आएगा, तब आय, तब इसका प्रति घंटा छोड़े गए पानी का जो आयतन बनेगा वो कितना आएगा। अगर एक घंटे में कोई पाइप है, मान लीजिए कोई पाइप है, वो एक मान लीजिए पाइप है, यहाँ पे टैंक है, अगर पाइप को यहाँ पर लंबाई, यहाँ पर ये जीरो दशमलव तीन और जीरो दशमलव उसके आय, उसके आकार दिया गया है, अगर इस हिसाब से पानी जाएगा तो एक घंटे में कितना जाएगा, इस चीज़ को निकालना है। तो एक घंटे में निकालना है तो जीरो दशमलव तीन, जीरो दशमलव तीन गुणे जीरो दशमलव दो गुणे, अब देखिए बीस किलोमीटर प्रति घंटा है तो बीस और किलोमीटर है तो यानी एक हज़ार से कितना पर गुणा करना पड़ेगा, एक हज़ार से। अब गुणा कर लीजिए, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, और दो जीरो कट जाएगा क्योंकि दो अंक पे दशमलव है, तो ये कितना आ जाएगा, एक जीरो इसका, एक जीरो यहाँ पे बचा, कितना आएगा, बारह सौ आएगा। तो अब समय निकाल लीजिए, समय निकाल लीजिए, समय किससे निकलेंगे, आयतन है दो सौ गुणे एक सौ पचास गुणे आठ, और प्रति घंटा जो प्रति घंटा छोड़े गए पानी का आयतन है वो बारह सौ है। कितना है सर, बारह सौ है। तो दो जीरो से दो जीरो कट गया, दो छंग बारह आया। अब तीन से कटेगा, तीन पचे पंद्रह यानी पचास बचेगा, और दो बचे दो चौको आठ, पाँच चौको बीस, कितना आएगा सर, दो सौ बचा कि नहीं बचा। जी हाँ, विकल्प आपका डी नंबर बिल्कुल सही है। यहाँ पर बस थोड़ा सा कैलकुलेशन करना है, जल्दी से जल्दी आप काटेंगे एग्जाम में, जितना जल्दी आप सवाल को सॉल्व करेंगे उतना जल्दी आएगा। बस नियम समझिए सर कैसे होगा। पहले हमने पानी का आठ मीटर भरना है तो आठ मीटर तक के आयतन निकाल लिया। अब उसमें स्पीड दिया है बीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो बीस किलोमीटर प्रति घंटा उसके पानी के छोड़ने की गति है, पर हमको एक घंटा में कितना आयतन पानी भर रहा है वो निकालना है। तो एक घंटे में प्रति घंटे छोड़े गए पानी का आयतन आपने बीस इसकी स्पीड से गुणा कर दिया, फिर उसके बाद समय निकाल लिया, तो समय पूछा था, जी हाँ बिल्कुल आपका डी नंबर बिल्कुल विकल्प सही है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अंतिम प्रश्न यानी कि पांचवें प्रश्न की ओर। अब इसे भी सीख लेते हैं। प्रश्न है, किसी कमरे में वायु का आयतन 204 मीटर यहाँ पर क्यूब लिखा जाएगा। 204 मीटर क्यूब है। कमरे की ऊंचाई 6 मीटर है। कमरे के फर्श का क्षेत्रफल, जी हाँ, अब देखिए कोई भी अगर आपको आयतन निकालना हो, आयतन निकालना हो तो आप कहते हैं लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। क्या कहते हैं? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। लेकिन कमरे के फर्श, जहाँ यहाँ पर जो फर्श का क्षेत्रफल निकालना है तो यानी कि लंबाई और चौड़ाई होगी, तो इसकी जगह हम क्या रख देते हैं? फर्श का क्या रख देते हैं? जी हाँ, फर्श का क्षेत्रफल रख देते हैं। ऊंचाई तो नहीं रखना है यहाँ पर, मतलब ऊंचाई चाहे ऊ लिख कर आप बनाइए चाहे एच लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आयतन, आयतन देखिए आपको आयतन दिया है प्रश्न में, ये आपने यहाँ पर हमने बताया कि फार्मूला में कैसे परिवर्तन हुआ है, इस चीज़ को आपने जाना। अब आयतन दिया है कितना सर? 204। फर्श का क्षेत्रफल आपको निकालना है, फर्श का क्षेत्रफल आपको निकालना है। ऊंचाई दिया है, जी हाँ, ऊंचाई छः, ऊंचाई आपका छः मीटर दिया है, तो यानी क्षेत्रफल निकालने के लिए छः से भाग देंगे 204 में, तो भाग दीजिए छह त्रिक अठारह, छः चौको चौबीस, यानी चौंतीस कितना आया सर? चौंतीस मीटर आया। कितना आया? कमरे के फर्श का क्षेत्रफल चौंतीस मीटर स्क्वायर आएगा। कितना स्क्वायर आएगा? ये चीज़ ध्यान दीजिए। कभी कभी क्या होता है, विकल्प दो चौंतीस होते हैं पर एक में मीटर स्क्वायर एक में मीटर लिखा होता है। मीटर स्क्वायर वाला क्षेत्रफल पे ध्यान दीजिए, मीटर स्क्वायर रहेगा और सिर्फ लंबाई चौड़ाई रहे तो मीटर रहेगा, और आयतन के संबंध में हो तो मीटर क्यूब कर दीजिएगा। आज का अंतिम प्रश्न, पांचवा प्रश्न, उम्मीद है कि आपको आज के इस टॉपिक पर पांचों प्रश्न बहुत ही अच्छे ढंग समझ में आए हैं और वीडियो को यहीं पर ओवर करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद।